बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज के इसमें देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 1st year में है, याद रखना जो भी छात्र क्या है बेटा Bsc 1st year में है और उनका चाहे एक्स फॉर्म हो या फिर प्राइवेट स्टूडेंट है, तो उनको जो सिलेबस है वो सेमेस्टर वाइज नहीं किया गया है, मतलब कि उन्हें ईयर वाइज एग्जाम देने होंगे जो प्राइवेट स्टूडेंट होते हैं उनके लिए, ठीक है। तो आपका पेपर एक सात मतलब कि एक जुलाई को, ठीक है, एक जुलाई को आपका पेपर होने वाला है 2022 को, मतलब कि कल आपका एक पेपर होने वाला है। आज है 30 तारीख। जिस तरीके से मैं आपको कहता हूं कि एक या फिर दो दिन पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊंगा, वो वीडियो आपके सामने आ चुकी है, क्योंकि आपको बस लास्ट दिन क्या पढ़ना है वो बात करने वाले हैं और आप इन क्वेश्चनों को याद करके 70% प्लस लाएंगे, मतलब कि आप एक दिन में, एक दिन की केवल पढ़ाई रंग ला सकती है, समझ रहे हैं ना। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, Paper Hacker YouTube channel को तो सब्सक्राइब कर लें। आपका भाई बहन BA, BSc, BCom, MMSc, MCom, BEd, UP police, लेखपाल की तैयारी कर रहा है तो उनसे कहो कि Paper Hacker डॉट इन एक वेबसाइट है हमारी, उस पर जाकर अपने प्रैक्टिस सेट को डाउनलोड कर लें और अच्छे तरीके से पढ़ाई करें। मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपको फेल करने वाला कोई भी नहीं है, सही है। चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखिए पहला क्वेश्चन आपको क्या याद करना है और क्या याद करके जाना है, ध्यान से समझ लीजिए। फिजिक्स के फर्स्ट पेपर की बात करने वाला हूं और Bsc 1st year की बात कर रहा हूं। पहला क्वेश्चन है न्यूटन की गति की समीकरण और नियम, दोनों को आप देखेंगे कि न्यूटन की गति के नियम क्या थे और उनकी समीकरण क्या-क्या थी, उन समीकरण के निगमन के बारे में आपसे पूछता है, ठीक है। जो क्वेश्चन मैं बॉक्स में बंद करूंगा वही आपको रट के जाना होगा, बाकी जो मैं आपसे एक बार कह दूंगा उसको पढ़ के जाना होगा। ये लॉन्ग और शॉर्ट दोनों में मैं आपको एक मिक्सिंग बता रहा हूं। जहां भी आपके guess paper, notes, guess paper जो भी आपके हैं, आप मार्केट से लेके आए, वहां जो भी आपको मिले कि न्यूटन की गति के नियम, तो वहीं आप उस तरीके को टिक लगा लेना और वही पढ़ना है, ठीक है। आपको यहाँ नहीं करना है कि सर ने लॉन्ग बताया है शॉर्ट, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लॉन्ग शॉर्ट कुछ नहीं होता। आपको जो भी क्वेश्चन ये मिलता है न्यूटन की गति के नियम जहां भी मिले और समीकरण जहां भी मिले उस क्वेश्चन पर टिक लगा लो और वही आपको पढ़ो, ठीक है। बाकी कुछ और नहीं पढ़ना है क्योंकि ये न्यूटन गति के नियम शॉर्ट में देखने को मिलेंगे। बल आघूर्ण की परिभाषा आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगी, ठीक है। यह है कोणीय संवेग, कोणीय संवेग क्या है इसकी परिभाषा भी आप देख के जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है निर्देश फ्रेम। निर्देश फ्रेम क्या होता है उसका वर्गीकरण, ये आपको शॉर्ट में देखने, ये लॉन्ग में देखने को मिलेगा, ठीक है। और संरक्षी बल इसको छोड़ दीजिएगा, बेलन के ऐठन ये भी छोड़ दीजिएगा। ये प्रवस्था गुणांक में संबंध, ये आपको लॉन्ग में देखने को मिलेगा, ये क्वेश्चन लॉन्ग में देखने को मिलेगा, ठीक है। प्रतिवस्था गुणांक में संबंध क्या होता है आप इसको याद करके जाएंगे। भू स्तर उपग्रह मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये भी आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ठीक है।
ये है कोकली, इसको इसको भी छोड़ देना है। ये है केपलर के गति संबंधी नियम, यदि ये लॉन्ग में भी पूछ सकता है आपसे, ये क्वेश्चन लॉन्ग में भी और शॉर्ट में भी पूछ सकता है। तो केपलर के नियम को याद कर लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और साथ ही साथ प्लान वेग क्या होता है ये आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा, पेपर में शॉर्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन है सरल आवर्त गति क्या होती है, हाइड्रोजन परमाणु का कह सकते हैं सामान्य द्रव्यमान, इसको छोड़ दीजिएगा। अग्रगामी तरंगों के प्रवाह ऊर्जा को इसको भी छोड़ दीजिएगा। कोणीय संवेग क्या होता है आप इसकी परिभाषा पढ़ के जाएंगे, ये आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा। कलावेग और सनुवेग ये भी आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा, या फिर ये दोनों एक साथ आपसे पूछता है तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में भी बन सकता है, ठीक है। आपको तैयारी बेहतरीन करनी होगी और सफलता आपके पास रहेगी। देखो यहाँ बात रखिए, ये जो बोला है सरल आवर्त गति क्या होती है, अब इसको भी पढ़ के जाएंगे। सिंपल जो हार्मोनिक मोशन होता है उसको आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। और आपको देख रहे हैं कार्य ऊर्जा प्रमेय, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको लॉन्ग में देखने को मिलेगा, ठीक है। ये सिद्ध करने के लिए पूछता है और ये क्वेश्चन लॉन्ग में देखने को मिलता है। नीचे हम जाते हैं और आपके सामने है, देखो लंबवत अक्ष की प्रमेय बताइए, सिद्ध कीजिए, इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा। या फिर आपसे पाइनस निष्पादन चरममान, इसके बारे में आप देख के चले जाना। बस ये क्वेश्चन आपको देखना है, बाकी यहाँ कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ उसको ध्यान से पढ़ लेना है। सतत प्रगामी तरंगों की ऊर्जा, शिलायुज आकृति छोड़ देना है, हाइड्रोजन परमाणु का इसमें द्रव्यमान इसको भी छोड़ देना है, और कैप्टी लीवर क्या होता है इसको छोड़ देना है, कोकलेशन इसको भी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप यही क्वेश्चन पढ़ के चले जाइए, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। और हो सके एक ये क्वेश्चन और देख लेना जिसे कहते हैं संरक्षी बल और उनके वर्क के बारे में, ये क्वेश्चन भी आपको लॉन्ग में देखने को मिल सकता है। तो बस लॉन्ग और शॉर्ट में आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि लॉन्ग क्वेश्चन है, क्वेश्चन कैसे याद करें, शॉर्ट क्या। आपको जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ आपके बुक नोट्स गेस पेपर में यदि लॉन्ग में टॉप में लिखा है तो आप लॉन्ग को करिए, यदि आपका शॉर्ट में लिखा है तो शॉर्ट को याद करिए। कोई इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। आपको लॉन्ग मिल रहा है वही क्वेश्चन तो आपको शॉर्ट बनाते हुए टाइम नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ वही क्वेश्चन शॉर्ट में है तो आपको लॉन्ग बनाते हुए बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। तो वही मैं आपसे कहता हूँ कि लॉन्ग और शॉर्ट में आप उलझन में ना फंसें। आपको जो क्वेश्चन बताया जा रहा है आपके बुक नोट्स गेस पेपर में जिस तरीके से दे रखा है, लॉन्ग दे रखा है तो लॉन्ग में याद करिए, शॉर्ट दे रखा है तो शॉर्ट में याद करिए। घबराने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपके साथ हूँ। कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझे कॉल करिए, मैं आपकी मदद करूंगा। हर प्रॉब्लम में मैं आपका साथ दूंगा, मैं आपसे वादा करता हूं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।